नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम जनरल साइंस के प्रश्न आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत जनरल नॉलेज के अंतर्गत आपके जनरल साइंस के भी प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्न जनरल साइंस के आपसे प्रश्न पत्र में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, और वीडियो पसंद आए, प्रश्न पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहला प्रश्न दोस्तों, मार्स ऑर्बिटर मिशन माने मॉम जो है किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, जल्दी से विचार करके बताएं। दिए गए ऑप्शंस में से इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए? बिल्कुल ठीक दोस्तों, अगर हम बात करें तो यह जो है भारत का पहला मंगल अभियान है। वस्तुतः यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे हम इसरो भी कहते हैं, तो दोस्तों इसरो की एक महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष परियोजना है जिसे हम मार्स ऑर्बिटर मिशन कहते हैं। मंगलयान को भी यह कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों यह कब प्रक्षेपित किया गया था? तो दोस्तों 5 नवंबर 2015 को, 5 नवंबर 2013 को मंगल ग्रह की परिक्रमा करने हेतु आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसे सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों बहुत ही कॉमन प्रश्न है, बिल्कुल ठीक, क्रोमोसोम की कुल संख्या होती है 46, अर्थात 23 जोड़े पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। पुरुषों की बात करें तो दोस्तों उनमें जो होता है एक्स वाई क्रोमोसोम होता है, और महिलाओं की बात करें दोस्तों तो महिलाओं में एक्स एक्स क्रोमोसोम का जोड़ा पाया जाता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? जी दोस्तों लिप्टोसाइट्स, बिल्कुल ठीक दोस्तों, जिन्होंने भी बताया इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर डी तिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों लसिका कोशिकाओं का निर्माण जो है लसिका ग्रंथि, तिल्ली, अस्थि मज्जा और लसिका तथा थाइमस ग्रंथि द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प है। अगला प्रश्न, जंतु विज्ञान अध्ययन करता है। तो दोस्तों जो जूलॉजी है वह किसका अध्ययन करता है? केवल जानवरों का अध्ययन करता है, केवल जीवित वनस्पति का करता है, या फिर जीवित और मृत दोनों प्रकार के जानवरों का, या जीवित या मृत दोनों प्रकार की वनस्पति का अध्ययन करता है जूलॉजी? जी बिल्कुल ठीक, जंतु विज्ञान है तो जंतु से ही संबंधित होगा, जीवित मतलब जानवरों से ही संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। जीवित और मृत दोनों प्रकार के जानवरों का अध्ययन किया जाता है जूलॉजी के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न, वायुयान के टायरों को फुलाने या फिर भरने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली गैस दिए गए विकल्पों में से कौन है?
जी बिल्कुल ठीक दोस्तों, अगर हम बात करें तो वायुयान के टायरों को फुलाने के लिए नाइट्रोजन गैस का प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है, क्योंकि दोस्तों नाइट्रोजन गैस का जो दबाव होता है कम होता है, इस कारण वायुयान के उतरने और रुकते समय विस्फोट की संभावना जो है वो बहुत कम हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों हल्की भी होती है और अज्वलनशील होती है, और हल्की और अज्वलनशील होने के कारण दोस्तों हीलियम और हाइड्रोजन का मिश्रण भी वायुयान के टायरों में प्रयोग किया जाता है। मगर दिए गए ऑप्शंस में से अगर हम एक ही ऑप्शन चुनना होगा तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। इसके अलावा हाइड्रोजन और हीलियम के मिश्रण का भी प्रयोग किया जाता है, तो यदि आपको प्रश्न में हाइड्रोजन और हीलियम भी दे दिया जाए तो आपका सही उत्तर हाइड्रोजन और हीलियम भी हो सकता है। और यदि इस प्रकार से अगर आपको विकल्प दिए जाएंगे सब अलग अलग है, तो उस कंडीशन में आपका जो सही ऑप्शन होगा वह नाइट्रोजन होगा। या फिर अगर यहां पर ऑप्शन डी में दे दिया जाता उपयुक्त सभी, तब जो है आपका ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी उस कंडीशन में ठीक हो जाता। मगर यहां पर आपको सारे ऑप्शन अलग अलग दिए गए, इसीलिए इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर सी नाइट्रोजन जो है बिल्कुल सही विकल्प है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन कठोरतम धातु है? जी दोस्तों, दिए गए विकल्पों में से कौन सी धातु जो है वह सबसे ज्यादा कठोर है? जी दोस्तों, अगर हम बात करें दिए गए विकल्पों के हिसाब से तो दिए गए विकल्पों में जो सबसे कठोरतम धातु है वह है प्लेटिनम। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें कि जबकि हीरा जो है कार्बन का शुद्ध रूप है और ज्ञात पदार्थों में सबसे अधिक कठोर होता है, तो अगर दिया जाए हीरा तो उस कंडीशन में आपका ऑप्शन हो जाएगा हीरा। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कार्बन का शुद्धतम रूप भी हीरा ही होता है। दिए गए विकल्पों में अगर बात करें तो सबसे कठोरतम धातु कौन सी है? प्लेटिनम। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? जी दोस्तों, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व जो है दिए गए विकल्पों में कौन सा है? बिल्कुल ठीक दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से हमारा ऑप्शन नंबर ए यूरेनियम जो है सबसे भारी रेडियो एक्टिव प्राकृतिक तत्व है। ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी बताया इस प्रश्न के लिए सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न, दूरदर्शन प्रसारणों में ध्वनि संकेतों को प्रोषित, प्रेषित करने में प्रयुक्त तकनीक कौन सी है? जी दोस्तों, दूरदर्शन के जो प्रसारण होते हैं उसमें ध्वनि संकेत को प्रेषित करने के लिए कौन सी तकनीक का प्रयोग किया जाता है? बिल्कुल ठीक, आवृत्ति मॉड्यूलन तकनीक का प्रयोग किया जाता है दूरदर्शन प्रसारण में ध्वनि संकेत को प्रेषित करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। वेरी गुड, जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही विकल्प है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, दूरदृष्टि में प्रतिबिंब निम्नलिखित पर बनता है। तो दोस्तों यदि किसी व्यक्ति को है दूरदृष्टि दोष तो उस कंडीशन में प्रतिबिंब जो है वो दिए गए ऑप्शंस में से कहां पर बनता है?
दोस्तों अगर हम बात करें तो दूरदृष्टि दोष में व्यक्ति जो है दूर की चीजों को तो आसानी से और स्पष्ट देख सकता है, मगर जो चीजें उसके पास होती है, करीब की चीजें होती हैं, वह उसे धुंधली दिखाई देती है। तो दोस्तों इस प्रकार के दृष्टि दोष में निकट की वस्तुओं के प्रतिबिंब जो है वो रेटिना के पीछे बनता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दूरदृष्टि के केस में जो प्रतिबिंब होगा वह रेटिना के पीछे बनता है। Very good, option number C इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक बल नहीं है? क्या आप जानते हैं दोस्तों किस राशि का मात्रक बल दिए गए विकल्पों में से नहीं है? जी बात करें अगर दोस्तों हम प्रतिबल की, तो प्रतिबल का एसआई मात्रक क्या होता है दोस्तों? प्रतिबल का एसआई मात्रक होता है न्यूटन। बल की बात करें दोस्तों तो बल का एसआई मात्रक क्या होता है? बल का एसआई मात्रक भी न्यूटन होता है। बात करें दोस्तों अगर हम दाब की, तो दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? दाब का एसआई मात्रक होता है दोस्तों पास्कल। बात करें अगर हम ऑप्शन नंबर सी की, तो विकृति का कोई मात्रक नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा कि विकृति का कोई मात्रक नहीं होता है और प्रतिबल और बल का मात्रक होता है न्यूटन, दाब का मात्रक होता है पास्कल। ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, हाल के वर्षों में मानव गतिविधियों के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में बढ़ोतरी हुई है, किंतु उसमें से बहुत सी वायुमंडल के निचले भाग में नहीं रहती, क्योंकि? तो दोस्तों तीन कथन आपके समक्ष हैं, विचार करके बताएं कि दिए गए कथनों में से कौन-कौन से कथन जो है वो सही है। तो दोस्तों हम कथन को पढ़ लेते हैं। अगर हम बात करें कि वह वह सब तापमंडल में पलायन कर देती है, समुद्रों में पाल पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं, या फिर ध्रुवीय बर्फ छत्रक वायु का प्रदूषण का प्रगाहन कर लेते हैं। तो दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा सही होगा? जी बिल्कुल ठीक। अगर हम बात करें तो केवल जो दूसरा वाला है दोस्तों वह तो सही है और पहला और तीसरा गलत है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा कि समुद्रों में पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं, यह जो है बिल्कुल सही कथन है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी प्रक्रिया जल चक्र में नहीं होता है? जल चक्र में नहीं होती है। संक्षेपण की, अंतःस्पंदन की, वाष्पीकरण की या फिर संयोजन की। दोस्तों अगर हम बात करें जल प्रक्रिया, तो जल प्रक्रिया में संयोजन प्रक्रिया नहीं होती है। जल तीन अवस्थाओं, कौन-कौन सी? ठोस, द्रव और गैस के रूप में पृथ्वी पर उपलब्ध है और जल का चक्र अपनी स्थिति बदलते हुए चलता रहता है, जिसे जल चक्र अथवा जल विज्ञानीय चक्र कहते हैं। और ये संपूर्ण जो प्रोसेस है ये छह स्टेप में पूरी होती है। कौन कौन से स्टेप है दोस्तों? तो वाष्पीकरण हो जाता है, द्रवण हो जाता है, वर्षण हो जाता है, अंतःस्पंदन, अपवाह और संग्रहण। दिए गए ऑप्शंस में से हमारा ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यह जल चक्र में नहीं होता है, संयोजन नहीं होता है। संक्षेपण, अंतःस्पंदन और बाष्पीकरण यह सब शामिल है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, एक पारिस्थितिक तंत्र के लिए प्रेरक बल कौन होता है? एक पारिस्थितिक तंत्र के लिए प्रेरक बल कौन सा होता है? जी दोस्तों, अगर हम बात करें एक इकोसिस्टम की, एक इकोलॉजिकल सिस्टम की, तो सूर्य की रोशनी के बिना सब कुछ धरे का धरा रह जाएगा। सारी चीजों को जो एनर्जी मिलती है, जो प्रेरक बल होता है, वह कौन होता है? वह सोलर एनर्जी होती है, सनलाइट होती है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। वेरी गुड, जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सर्वाधिक खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक है? खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक। बिल्कुल ठीक दोस्तों, अगर हम बात करें तो दिए गए ऑप्शंस में जितने भी तत्व दिए गए हैं सारे के सारे रेडियोधर्मी हैं, मगर ऑप्शन नंबर सी जो है स्ट्रॉन्शियम 90, स्ट्रॉन्शियम 90 जो है एक बहुत बड़ा खतरनाक रेडियोधर्मी प्रदूषक है। और ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, जैव विविधता के नाश का कारण क्या है? तो दोस्तों अगर प्रश्न को घुमा के पूछा जाए तो कई सारी प्रजातियां जो है वो लुप्त प्राय हो रही हैं या फिर लुप्त ही हो गई, तो उसके पीछे मुख्य कारण क्या है? जी दोस्तों, अगर हम ऑप्शंस पर विचार करें तो जीवों के प्राकृतिक आवास में कमी हो रही है, तो हम सब देख रहे हैं कि जितने जंगल काटे जा रहे हैं, मकान बनाए जा रहे हैं, तो क्या है ये जंगलों की कमी की वजह से जो जीव है उनके प्राकृतिक आवास में कमी हो रही है। पर्यावरणीय प्रदूषण, तो दोस्तों मानव की बहुत सारी गतिविधियों के कारण पर्यावरण, पर्यावरण जो है हमारा तेजी से प्रदूषित हो रहा है, यह भी कथन सत्य है। और पेड़ कट रहे हैं तो फिर वनों का भी नाश हो रहा है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी के कारण जो है जैव विविधता का नाश हो रहा है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, निम्न में से किस स्थिति में जैव गैस का उत्पादन होता है? तो दोस्तों जो हमारी जैव गैस है उसका उत्पादन जो है दिए गए विकल्पों में किस कंडीशन में होता है? जी बात करें जैव गैस की तो दोस्तों इसे हम गोबर गैस भी कहते हैं या फिर इसे हम बायोगैस भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी अव्ययी सूक्ष्म जीवों की क्रिया के कारण गैस का उत्पादन होता है, गोबर गैस, जैव गैस या फिर बायोगैस का उत्पादन होता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कहां पाई जाती है? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हमारे शरीर में जो सबसे स्ट्रांग मसल, मसल है वह शरीर के कौन से भाग में पाई जाती है?
बिल्कुल ठीक, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां जो है जबड़े में पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, लाल रक्त कोशिकाएं जिन्हें दोस्तों हम रेड ब्लड सेल्स भी कहते हैं, तो दोस्तों इनका निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? जी दोस्तों आरबी का, आरबीसी का निर्माण मानव शरीर के किस भाग में होता है? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है, लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण जो है अस्थि मज्जा में होता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें रेड ब्लड सेल्स की, लाल रक्त कोशिकाओं की, तो इनमें जो है हीमोग्लोबिन नामक एक प्रोटीन रंजक होता है, जिसके कारण इन कणों का रंग जो है वो लाल रंग का हो जाता है। तो कई बार प्रश्न में ऐसे पूछ लिया जाता है कि लाल रक्त कोशिकाओं का लाल रंग का होना किसके कारण होता है, तो दोस्तों उसका, उस कंडीशन में हमारा उत्तर हो जाएगा हीमोग्लोबिन नामक एक प्रोटीन रंजक के कारण लाल रक्त कोशिकाओं का रंग जो है वह लाल हो जाता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, जीव विज्ञान नाम दिया गया है, तो दोस्तों जो हम विषय जानते हैं जीव विज्ञान, यह जीव विज्ञान नाम जो है वह किसके द्वारा दिया गया है? जी बिल्कुल ठीक, जीव विज्ञान नाम जो है वो लैमार्क ने दिया था। ऑप्शन नंबर 20 प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें डार्विन की, तो डार्विन ने उत्तरजीविता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, उत्तरजीविता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अरस्तु की बात करें दोस्तों तो अरस्तु को प्राणी विज्ञान का जनक कहा जाता है। प्राणी विज्ञान का जनक किसे माना जाता है दोस्तों? अरस्तु को। और हम लास्ट ऑप्शन को भी देखते हैं, लीनियस को। तो लीनियस ने द्विनाम पद्धति को प्रतिपादित किया था और इन्हें वर्गकी का प्रथा भी कहा जाता है। क्लासिफिकेशन, फादर ऑफ क्लासिफिकेशन को भी कहते हैं हम लीनियस को। फिलहाल अगर बात करें इस प्रश्न की तो लैमार्क इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न, कार्बन की मात्रा दिए गए विकल्पों में किस में सबसे ज्यादा होती है? कार्बन की मात्रा दिए गए विकल्पों में किस में सबसे ज्यादा पाई जाती है? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक, दिए गए ऑप्शंस की बात करें दोस्तों तो बिल्कुल ठीक, ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी बताया ढलवा लोहे में कार्बन की मात्रा जो है वो सबसे ज्यादा लगभग 3.5 से 4.5 तक पाई जाती है। तो दिए गए ऑप्शंस में हमारा बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही विकल्प। अगला प्रश्न, किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया था? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि रेडियम जो है दिए गए विकल्पों में से किस खनिज से प्राप्त किया गया था?
इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, याद रखिएगा, पिच ब्लेंड से प्राप्त किया गया था रेडियम। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, एक ही प्रकार का परमाणु निम्नलिखित में से किस में मिलता है? दोस्तों परमाणु की बात हो रही है, एक ही प्रकार के परमाणु निम्नलिखित में से किस में मिलता है? बिल्कुल ठीक, एक ही प्रकार का परमाणु प्राकृतिक तत्वों में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। वेरी गुड, जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर हम बात करें परमाणु की, तो परमाणु तत्व का वह छोटे से छोटा कण जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है, तो दोस्तों वह परमाणु होता है। परमाणु के कितने कण होते हैं? तो दोस्तों परमाणु के तीन कण होते हैं। नाम क्या है? पहले का नाम है प्रोटॉन, दूसरे का नाम है न्यूट्रॉन और तीसरे का नाम दोस्तों होता है इलेक्ट्रॉन। तो परमाणु के तीन कण होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। छोटे से छोटा कण जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है और स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है, वह होता है हमारा परमाणु। सबसे ज्यादा किसमें पाए जाते हैं? तो दोस्तों प्राकृतिक तत्वों में पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर क्या है? स्टैंडर्ड जो हमारा ध्वनि स्तर है वह दिए गए विकल्पों में क्या है? बिल्कुल ठीक, मानक ध्वनि स्तर या फिर सुरक्षित श्रवण स्तर 60 डेसिबल होता है मनुष्यों के लिए। ऑप्शन नंबर 20 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, कपड़े धोने वाली मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो दोस्तों प्रश्न में कई बार कपड़े धोने वाली मशीन और कई बार पूछ लिया जाता है दूध से मक्खन मक्खन निकालने वाली मशीन। तो दोस्तों यह दोनों ही मशीन जो है वो अपकेंद्रीयकरण के सिद्धांत पर काम करती है, अपकेंद्रीयकरण के सिद्धांत पर काम करती है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें अपकेंद्रीय बल की, तो अपकेंद्रीय बल वह बल होता है जिसके कारण किसी गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर भागने की प्रवृत्ति होती है, केंद्र से दूर भागने की प्रवृत्ति होती है, वह अपकेंद्रीय बल कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया था बिल्कुल सही विकल्प है। अगला प्रश्न, विद्युत शक्ति की इकाई। तो दोस्तों क्या आप जानते हैं जो हमारी विद्युत शक्ति होती है उसकी इकाई यूनिट क्या होती है? जी वाट में नापते हैं हम। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। जैसे दोस्तों हमारे यहाँ जो बल्ब होते हैं, सीएफएल होती है, वो क्या होती है, उनकी जो यूनिट होती है वो क्या होती है, वाट में उनकी यूनिट बताई जाती है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न। दोस्तों कुछ जो है आपको सूचियां दी गई है और उन सूची का मिलान करके हमें बताना है कि कौन सी सूची जो है वो किससे संबंधित है। तो दोस्तों खाद्य उत्पादन में वृद्धि, इसका संबंध दिए गए विकल्पों में किससे है, कौन सी क्रांति से इसका संबंध है?
जी बिल्कुल ठीक है, हरित क्रांति से संबंध है, कोड हो जाएगा एक। दुग्ध उत्पादन तो दोस्तों श्वेत क्रांति से संबंध है हमारी दुग्ध उत्पादन का। मत्स्य पालन तो दोस्तों नीली क्रांति से संबंध हो जाएगा मत्स्य पालन का। और भूरी क्रांति के रूप में उर्वरक का उत्पादन बढ़ावा, उत्पादन में वृद्धि की जाती है। तो हमारा कोड हो जाएगा एक तीन दो चार। दिए गए विकल्पों में दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको सारी क्रांतियां पता होनी चाहिए जो हरित है, श्वेत है, नीली है या भूरी है, इसका संबंध किससे है। फिलहाल दिए गए प्रश्न में जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही विकल्प। अगला प्रश्न दोस्तों, फसल का नाम और उससे संबंधित बीमारी का नाम आपके समक्ष उपस्थित है, तो आपको यह पता होना चाहिए कि किस फसल में कौन सी बीमारी लगती है। जी दोस्तों अगर हम बात करें तो दिए गए ऑप्शंस में गन्ना में कौन सी बीमारी लगती है, रेड रॉट नाम की बीमारी जो है गन्ने में लगती है। बात करें दोस्तों धान में तो दोस्तों खैरा नामक रोग हो जाता है धान में, ठीक है। अरहर की बात करें दोस्तों तो अरहर में एक रोग हो जाता है जिसका नाम होता है उकठा या फिर विल्ट। आलू की बात करें दोस्तों तो झुलसा रोग हो जाता है आलू में, तो कोड हो जाएगा हमारा दो तीन चार एक। तो दोस्तों दिए गए विकल्प में ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए हो जाएगा सही विकल्प। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न, पर्यावरण निम्नीकरण के कारण मानव के लिए मुख्य हानि निम्नलिखित में से किससे होती है? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक, अगर हम बात करें दिए गए ऑप्शंस में से हमारा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, परितंत्र सेवाएं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है, कार्बन फुटप्रिंट कहा जाता है, कार्बन फुटप्रिंट या फिर कार्बन पद चिन्ह कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, जलवायु विज्ञान किसका विज्ञान है? तो दोस्तों जलवायु का अध्ययन जो है वो किसका विज्ञान है? जी जलवायु कारकों का अध्ययन जलवायु विज्ञान कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। जलवायु के जो कारक है, कंपोनेंट है, उनका अध्ययन किया जाता है जलवायु विज्ञान के अंतर्गत। अगला प्रश्न, सर्वाधिक ऊंचाई के बादल कौन से हैं? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं सर्वाधिक ऊंचाई के बादल दिए गए विकल्प में से कौन है?
बिल्कुल ठीक दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी पक्षाभ स्तरीय मेघ जो है, पक्षाभ मेघ जो है आसमान में सबसे अधिक ऊंचाई पर, कितनी ऊंचाई पर दोस्तों? 6 किलोमीटर से लेकर 12 किलोमीटर पर पाए जाते हैं पक्षाभ स्तरीय मेघ। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, भारत के पहले मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन गगनयान का प्रक्षेपण किस वर्ष तक किया जाना है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गगनयान का प्रक्षेपण किस वर्ष तक किया जाना है? याद रखिएगा भारत का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन है, नाम है गगनयान, प्रक्षेपण किया जाना है किस वर्ष में? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है, इसरो के G S L V M के थर्ड यान में इसका प्रक्षेपण किया जाना है, वर्ष 2022 तक प्रस्तावित है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। और दोस्तों इस मिशन के अंतर्गत पहले दो मानव रहित यान और उसके बाद एक मानव युक्त यान का प्रक्षेपण किया जाएगा। कहने का मतलब पहले दो बार जो है बिना मानव के ही यान को भेजा जाएगा, उसके बाद तीसरी बार में एक यान को मानव के साथ भेजा जाएगा। और गगनयान मिशन के तहत पृथ्वी के निम्न कक्षा में तीन व्यक्तियों को दोस्तों पांच से सात दिन के लिए भेजा जाना तय किया गया है। तीन व्यक्तियों को पांच से सात दिन के लिए भेजा जाना तय किया गया है। अगला प्रश्न, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो दोस्तों जो हमारी आर्टिफिशियल सैटेलाइट होती है उसमें जो सोर्स ऑफ एनर्जी होता है वह क्या होता है? बिल्कुल ठीक, सौर सेल। ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न के लिए सही विकल्प हो जाएगा। और दोस्तों सौर सेल क्या होता है? तो सौर सेल ऐसी युक्तियां होती है जो सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देती हैं। तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली युक्तियों को हम कहते हैं सौर सेल। और किसी कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का जो सोर्स होता है वह सौर सेल ही होता है। अगला प्रश्न, किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में कहां पर बनता है? तो दोस्तों यह तो बहुत बेसिक प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। बात करें तो किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में रेटिना पर छोटा, उल्टा और वास्तविक बनता है। कहां बनता है दोस्तों? रेटिना पर बनता है। कैसा बनता है? छोटा, उल्टा और वास्तविक बनता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट ऑप्शन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? तो दोस्तों मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी और मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी, बड़ी हड्डी की बात करें दोस्तों तो फीमर जो है मानव शरीर के में पाई जाने वाली सबसे बड़ी हड्डी है। छोटी हड्डी की बात करें तो दोस्तों कान के अंदर पाई जाने वाली स्टेपीज, दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन नंबर बी दी गई है। तो दोस्तों कान के अंदर पाई जाने वाली स्टेपीज नामक हड्डी जो है वो सबसे छोटी हड्डी होती है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न, मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीट भक्षी मछली कौन है? तो दोस्तों ऐसी कौन सी मछली है जो कीटों का करती है भक्षण और मच्छरों की आबादी बढ़ने से रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है?
बिल्कुल ठीक दोस्तों, अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी में हमें एक मछली का नाम दिया गया है, नाम है गैम्बूसिया। तो गैम्बूसिया नामक एक कीट भक्षी मछली है जिसका प्रयोग जो है मच्छरों के नियंत्रण हेतु किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन है। वेरी गुड, जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें तो मच्छरों के अंडे और लार्वा के अतिरिक्त जो है इसका भोजन, जो गैम्बूसिया मछली है इसका भोजन जो है वो पानी में जमने वाली काई, पानी में जो मृत जीव होते हैं वह और हाइड्रिला पौधा होता है, तो इन तीनों का भक्षण भी किया जाता है गैम्बूसिया मछली के द्वारा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, सामान्यतः गुब्बारे में कौन सी हवा भरी जाती है? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं गुब्बारे में कौन सी हवा भरी जाती है? जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है, वायु से हल्की होती है हमारी हीलियम गैस, इसीलिए इसका प्रयोग किया जाता है गुब्बारे में भरने में। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों वायु से बहुत हल्की होती है हीलियम गैस, जिस कारण जो है गुब्बारा आसानी से ऊपर उठ जाता है। Very good, option number D जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, एसिटिलीन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दोस्तों एक गैस नाम है एसिटिलीन, उसके बारे में कुछ कथन आपके समक्ष है। क्या है कि वेल्डिंग उद्योग में इसका उपयोग होता है, दूसरा कथन है यह प्लास्टिक का निर्माण करने में प्रयुक्त एक कच्चा माल है। कथन तीसरा है कि सिलिकॉन कार्बाइड और पानी का मिश्रण कर इसकी सुगमता से प्राप्ति होती है। तो दोस्तों जल्दी से विचार करके बताएं दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है। जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है, अगर हम बात करें तो वेल्डिंग में इसका प्रयोग किया जाता है, सही कथन है, और यह प्लास्टिक का निर्माण करने में प्रयुक्त एक कच्चा माल है, यह दोनों कथन सही है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा कि कथन पहला और कथन दूसरा जो है बिल्कुल सही है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, ओजोन परत में छिद्र का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों आपने कई बार सुना होगा ग्रीन हाउस इफेक्ट और ओजोन परत के बारे में। तो ओजोन परत में जो छिद्र हो रहा है उसके पीछे कारण क्या है? जी क्लोरोफ्लोरोकार्बन की उपस्थिति के कारण जो है ओजोन परत में छिद्र हो रहा है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही हो ही जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मीथेन है और जल वाष्प जो है वह भी रिस्पॉन्सिबल होता है ओजोन परत में छिद्र के लिए। तो यहां से आपका ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी बताया क्लोरोफ्लोरोकार्बन इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन की उपस्थिति के कारण ओजोन परत में छिद्र हो रहा है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बिना तापमान में बदलाव के परिवर्तन होने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या होती है?
जी दोस्तों, एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बिना तापमान में बदलाव के परिवर्तन होने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा, बिल्कुल ठीक, गुप्त ऊष्मा कहलाती है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार किस प्रकार का हो जाएगा? तो दोस्तों भारहीनता की सिचुएशन है तो उस समय मोमबत्ती जल रही है तो मोमबत्ती की जो लौ होगी, ज्वाला होगी, उसका आकार कैसा होगा? दोस्तों अगर हम बात करें भारहीनता की स्थिति, तो भारहीनता की स्थिति का मतलब क्या है? जो हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स है, मतलब जो गुरुत्वीय शक्ति है पृथ्वी की, वह कैसी हो जाएगी? वह हो जाएगी जीरो। तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा कि जो मोमबत्ती जल रही होगी उसकी ज्वाला है वह गोला आकार हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न, आवृत्ति को नापा जाता है। तो दोस्तों आवृत्ति को किसमें नापा जाता है, यूनिट क्या है? हर्ट्ज। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। और आवृत्ति की बात करें दोस्तों तो कोई आवृत्ति घटना मतलब बार बार दोहराई जाने वाली घटना जो है आवृत्ति घटना होती है, और इसकी इकाई जो है समय में जितनी बार घटित होती है वही इसकी इकाई होती है। आवृत्ति की इकाई यही होती है हर्ट्ज। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों भारत में पाई जाने वाली खराई ऊंट के बारे में अनूठा क्या है? तो दोस्तों भारत में ऊंट की एक प्रजाति पाई जाती है, नाम है खराई। तो इसकी विशेषता क्या है? दिए गए विकल्पों में से क्या इसके लिए सही है? गुजरात के कच्छ के खराई क्षेत्र में पाई जाती है दोस्तों, इसीलिए इसका नाम है खराई ऊंट। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा कि यह समुद्र तल में तीन किलोमीटर तक तैरने में सक्षम है और समुद्री जल में, ना कि तल में, और यह मैंग्रोव की चराई पर जीता है। तो दिए गए ऑप्शंस में से हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यह जो है जंगली नहीं होता, इसे पालतू भी बनाया जा सकता है, यह पालतू जानवर होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। कथन तीसरा जो है गलत है, पहला दूसरा सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में किस एक का उत्सर्जन पूर्णतः मानवोद्भवी है? मानवोद्भवी है। जी दोस्तों बिल्कुल ठीक है। अगर हम बात करें तो दिए गए ऑप्शंस में से हमारा ऑप्शन नंबर ए क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट ऑप्शन है, क्योंकि दोस्तों क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जितना भी उत्सर्जन होता है उसके पीछे जो मुख्य कारण है वह मानव के द्वारा ही की गई गतिविधियां हैं। तो जैसे एसी है, फ्रिज है, इन सब का प्रयोग करके हम क्या करते हैं, एसी और फ्रिज में क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस का उत्सर्जन होता है और यह जो कार्य है यह हंड्रेड परसेंट मानव के द्वारा ही किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों जल पद तथा कृष्ण निम्नलिखित में से किस धान्य की उन्नत किस्म है? तो दोस्तों धान की कुछ किस्में, कुछ प्रजाति तो किस प्रकार की किस्में हैं? बिल्कुल ठीक, दिए गए ऑप्शंस में से जिन्होंने भी बताया ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, धान बिल्कुल सही विकल्प है। तो दोस्तों अगला प्रश्न, तारे का रंग सूचक है। तो दोस्तों तारा जो है हमें दिखाई देता है, कई बार उसका रंग जो है हमें कम दिखाई देता है, कई बार उसका रंग जो है हमें प्रकाश जो है बहुत तेज दिखाई दे, देता है। तो उसके पीछे कारण क्या है? जी बिल्कुल ठीक है, तारे उसका जो ताप है होता है उसके आधार पर ही तारे का रंग जो है वो हमें दिखाई दे रहा होता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि विश्व में यूरेनियम का बृहत्तम भंडार किस देश में पाया जाता है? सबसे ज्यादा यूरेनियम जो है किस देश में पाया जाता है? जी दोस्तों लगभग 30% पाया जाता है टोटल यूरेनियम का ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, प्रश्न पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ज्यादा जानकारी और तैयारी के लिए दोस्तों बने रहिए अपने चैनल BSA Tricky Classes के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।